हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका इस video में। और आज का ये video काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी class 10th के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि इस video में हम बात करेंगे कि जो आपका cbse का Term 1 exam हुआ था संस्कृत सब्जेक्ट का 22/11/2021 को, तो उस Question Paper के आंसर की बात करेंगे इस video में हम। यानी कि आपके Question Paper के कौन-कौन से क्वेश्चन के कौन-कौन से राइट आंसर होंगे उसके बारे में इस video में हम डिस्कस करेंगे। और इससे आपको पता चल जाएगा कि आपने एग्जाम में कितने क्वेश्चंस के आंसर सही करके आए हैं और कितने गलत, और आपके कितने मार्क्स आएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को और आगे बढ़ते हैं हम। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं, ये तो आपको पता ही होगा कि आपके Question Paper में कुल 51 क्वेश्चंस थे, जिसमें से आपको ओनली 40 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने थे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, तो इसके अगर हम राइट ऑप्शन की बात करें तो हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। ठीक है, तो ये हमारा हो गया फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, तो सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। ठीक है, इसके अलावा अब हम बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन। तो थर्ड क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका होगा सी, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है थर्ड क्वेश्चन में। और फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं तो फोर्थ क्वेश्चन में आपका ए ऑप्शन राइट है। इसमें मैं आपको डायरेक्ट आपका क्वेश्चन का आंसर बता रहा हूं, यानी कि कौन सा ऑप्शन राइट है वही एक्सप्लेन नहीं करूंगा, नहीं तो video काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ठीक है, अब इसके बाद जो फिफ्थ क्वेश्चन है इसके आंसर की बात करें तो इसमें हमारा ए ऑप्शन राइट है, तो ये हो गया। अब इसके बाद हम बढ़ते हैं नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन की तरफ। तो सिक्स क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका बी होगा, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है सिक्स्थ क्वेश्चन में। अब सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें भी आपका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। ठीक है, सेवन्थ क्वेश्चन की बात कर रहे हैं हम, तो इसमें आपका बी ऑप्शन राइट है। एट्थ क्वेश्चन में आपका ए ऑप्शन राइट होगा। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं नाइन्थ, तो नाइन्थ क्वेश्चन में भी आपका जो ए ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट है। फिर टेंथ क्वेश्चन में आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है आपका इलेवेंथ क्वेश्चन, तो इलेवेंथ क्वेश्चन में आपका जो सी ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट है। इस तरह से आप मुझे बता सकते हैं लास्ट में कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने क्वेश्चन में कितने राइट ऑप्शन आपने किए हैं, यानी कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं इस Question Paper में। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट हमारा है ट्वेल्थ क्वेश्चन, तो ट्वेल्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा होगा ए। इसके बाद नेक्स्ट बढ़ते हैं थर्टीन क्वेश्चन की तरफ, तो थर्टीन नंबर क्वेश्चन जो है इसमें हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ये बी। फिर इसके बाद फोर्टीन क्वेश्चन में हमारा ए ऑप्शन राइट होगा। इसके बाद नेक्स्ट जो फिफ्टीन क्वेश्चन है, फिफ्टीन क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। और 16 क्वेश्चन की बात करें तो इसमें हमारा ये आप देख सकते हैं ये रिक्त स्थान है, तो 16 क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन होगा ये बिल्कुल राइट होगा। फिर सेवनटीन क्वेश्चन में जो सी ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट है। इसके बाद नेक्स्ट बढ़ते हैं जो आपका 18 क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18, इसका ए ऑप्शन राइट है। इसके बाद नाइनटीन्थ क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिर इसके बाद 20 नंबर जो क्वेश्चन है इसका ए ऑप्शन राइट है, ठीक है। इसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट जो क्वेश्चन है यानी कि 21 जो क्वेश्चन नंबर है इसका जो बी ऑप्शन है वो बिल्कुल राइट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बढ़ते हैं 22 क्वेश्चन नंबर पर, तो 22 जो हमारा क्वेश्चन नंबर है इसका सी ऑप्शन राइट है। इसके बाद नेक्स्ट जो 23 नंबर क्वेश्चन है इसका डी ऑप्शन राइट है। इसके बाद इसके अलावा हम बात करें कि जो हमारा ये पूरा आंसर है ये मैं आपको अपने Telegram Group पर सेंड कर दूंगा, यानी कि वहां पर आपको जो ये पूरा पीडीएफ है जिसमें ये Question Paper है तो इसमें मैं राइट ऑप्शन को टिक करके और ये पीडीएफ आपको अपने Telegram Group पर सेंड कर दूंगा। वहां से आप आसानी से इस पीडीएफ को देख सकते हैं और अपने आंसर को मैच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। इसके बाद नेक्स्ट ये देखिए 23 जो क्वेश्चन नंबर है इसका ऑप्शन हमारा जो है डी ऑप्शन राइट है। इसके बाद 24 जो क्वेश्चन नंबर है इसका ए ऑप्शन राइट है। फिर इसके बाद जो 25 क्वेश्चन नंबर है इसका जो सी ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। और ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर जो है इसमें हमारा ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिर इसके बाद 27 नंबर जो क्वेश्चन है इसका सी ऑप्शन राइट है और 28 जो क्वेश्चन नंबर है इसका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फिर इसके बाद जो 29 क्वेश्चन नंबर है इसका देखिए ए ऑप्शन राइट है। फिर 30 क्वेश्चन नंबर जो है इसका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा और फिर 31 जो क्वेश्चन नंबर है इसका बी ऑप्शन राइट है, ठीक है। फिर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट 32 क्वेश्चन नंबर पर, तो ये हमारा इसका ए ऑप्शन राइट है। 33 क्वेश्चन नंबर का जो आप देख सकते हैं इसमें ये डी ऑप्शन ये बिल्कुल राइट है। 34 में आप देखेंगे तो इसमें हमारा ए ऑप्शन राइट है। 35 में ए ऑप्शन राइट है। फिर इसके बाद 36 की तरफ बढ़ते हैं तो 36 क्वेश्चन नंबर में जो बी ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट है। 37 में डी ऑप्शन राइट है। फिर 38 की बात करें तो इसमें बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट बढ़ते हैं 39, तो 39 की बात करें तो इसमें हमारा जो सी ऑप्शन है ये वाला ये बिल्कुल राइट है। फिर इसके बाद 40 क्वेश्चन नंबर की बात करें तो इसमें हमारा ये डी ऑप्शन राइट है। इसके बाद नेक्स्ट 41 क्वेश्चन नंबर में देखिए इसमें हमारा जो सी ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट है। फिर इसके बाद 42 में ए ऑप्शन राइट है। फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं अब हम 43 क्वेश्चन नंबर पर, तो 43 में हमारा बी ऑप्शन राइट है।
फिर इसके बाद 44 की तरफ बढ़ते हैं तो 44 में आप देखेंगे तो इसमें डी ऑप्शन राइट है, 45 में हमारा ए ऑप्शन राइट है। फिर इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं 46, 46 में आप देखेंगे तो इसमें सी ऑप्शन राइट हो जाएगा और 47 में जो ये बी ऑप्शन है ये बिल्कुल राइट है। फिर इसके बाद नेक्स्ट बढ़ते हैं 48 की तरफ, तो 48 में हमारा ए ऑप्शन राइट है। फिर 49 देखिए, 49 में बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हमारा है 50, तो इसमें हमारा सी ऑप्शन राइट है और लास्ट जो हमारा रह गया 51, तो इसमें ये डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। ठीक है, तो ये मैंने आपको जो आपका संस्कृत सब्जेक्ट है उसका पूरा answer key मैंने आपको बता दिया। अब आपको पता चल गया होगा कि आपने Question Paper में कितने क्वेश्चंस का सही आंसर किए हैं और आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। तो आप अपने मार्क्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना ताकि आइडिया लग जाए। ठीक है, तो अगर आपको video अच्छा लगा है तो video को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और पहली बार video को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल वाले पे क्लिक कर लेना ताकि नेक्स्ट video जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं फिर अगले video में, धन्यवाद।